हाई गाईज, वेलकम डो विगास अलाइन एजूगेशन, दोस्तों आज के सेशन में हम लोग विकली करेंट अफेर्स 5 से 11 सितंबर 2021 के बीच में जितने भी इंपोर्टन करेंट अफेर्स बने हैं दोस्तों सभी को हम लोग डिखने वाले हैं और आज का सेशन सभी एक्जामो के लिए अत्य महत्पोर्ण हैं चाहे वो बेंकिंग हो, रेल्वे हो, एसेसी हो या फिर किसी स्टेट का एक्जाम और करेंट अपर्स अपने आप में एक बहुत इंपोर्टन इसा है दोस्तों किसी भी एक्जाम के लिए तो आए दोस्तों आज का सेशन को स्टार्ट करते है और चलते हैं आज का सेशन का First Question की ओर, देखिए दोस्तों आज का सेशन का First Question हम लोगे सामने माद चुका है और First Question यहाँ पे अती मात्पोर्ण हैं क्वेशन क्या बोल रहा है दोस्तों कि Tokyo Para Olympic 2020 में भारत ने कूल कितने medal जीते हैं, देखे यहाँ पे एक word आया हुआ है 2020, देखे दोस्तों यहाँ पे Tokyo Para Olympic actual में यहाँ पे 2020 में ही होना था, लेकिन कोरोना के कारण से इसको क्या कर दिया गया, 2021 में पोस्पोन कर दिया गया है, ले यहाँ पे question क्या बोल रहा है दोस्तों कि Tokyo Para Olympic 2020 में भारत ने total कितने medal जीते हैं, तो सही उत्तर हो जाएगा 19 medal जो है Tokyo Para Olympic 2020 में भारत ने जीते हैं, अब यहाँ पे हम लोग क्या देख लेते हैं दोस्तों, gold medal winner को देख लेते हैं, तो यहाँ पे gold medal winner हो जाएंगी, आउनी लकरा अब यहाँ पे ही कैसे जीते हैं दोस्तों, तो महिला बर्ग में 10 मिटर यह राइफल सुटिंग में जीते हैं, question आप लोग को इस तरीके से भी पूछ सकता है कि आउनी लकरा जो है, किस खेल से हाँ पे संबंदित है, यहाँ पे हो जागा राइफल सुटिंग, तो यहाँ कितना मिटर, 10 मिटर यह राइफल सुटिंग, यहाँ पे सिर्फ आप लोग को पूछेगा कि आउनी लकरा जो है, किस खेल से संबंदित है, तो यहाँ पे हो जागा यह राइफल सुटिंग, ठीक है, अब यहाँ पे next आ जागा दोस्तों, कि सुमित अंटिल, तो सुमित अं इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है, चोथा देख लेते हैं दोस्तों, परमोध बगद, इन्होंने बेडविंटन में सिंगल, में सिंगल में गोल्ड मेडल जीता है, और फिप हो जागा किरिश्ना नगर, यानि कि बेडविंटन में सिंगल मेंस में इन्होंने गोल्ड मेडल जिता है दोस्तों ठीक है चलिए अब यहाँ पर देखे एक important बात यहाँ पर कर लेते हैं DM of Gotham बुद्धा नगर यानि कि जो यहाँ पर गोतम बुद्ध नगर के जो DM थे दोस्तों उन्होंने भी 2021 में जो आवी पैरा ओलंपिक हुआ उसमें क्या किये थे represented किये थे और वहाँ पर क्या जीते थे silver medal जित के अपने देश का नाम को रोसन किये हैं यहाँ पर सबसे पहली बात यह हो जाता है दोस्तों कि एक DM के position में रहते हुए DM का अपने बहुत सारा काम होता है उसके बावजूद भी यहाँ पर एक समय निकालें किसके लिए sport के लिए खेल किये खेल के लिए तो यह काफी important बात है दोस्तों इसका मतलब यह हो सकता है कि आदमी कितने भी busy क्यों ना हो sport के लिए अगर वो खेल निकाल सकता है तो जरूर निकालना चाहिए और इस तरह का olympic में यहाँ पर क्या करना चाहिए पाडिसिपेट करना चाहिए तो भारत के पहले इंडियन civil officer बन चुके हैं दोस्तों गियेम और गोतम हुद्धानगर जो की पैरा olympic में यहाँ पर represented करके भारत को क्या दिलाए हैं silver medal दिलाए हैं ठीक है चलिए अब यहाँ पर हम लोग देख लेते हैं दोस्तों कि athletics में total इस बार हम लोगा कितना medal आया 8 medal आया दोस्तों, shooting से 5 medal आया, badminton 4 medal आया, archery से 1 medal और table tennis से 1 medal तो इस तरीके से आप लोग देख सकते हैं दोस्तों कि total 19 medal हो जाएगा जो कि हम लोगो पेरा ओलंपिक 2021 में इस बार हम लोगो मिला है, ठीक है चलिए, अब यहाँ पर हम लोग देख लेते हैं total आपके सामने मैं total यहाँ पर जानकरी दे दिया हूं दोस्तों कि आपके सामने में यहाँ पर total मतलब जितना भी 19 जो हम लोग को medal मिला है दोस्तों, 12 medal मिला है, अपने हिसाब से यहाँ पर देख लिजेगा कि भवना पटल silver जीते हैं, ठीक है, निसाद कुमार silver जीते हैं, आउनी लकरा gold जीते हैं, देवेंदर जासरिया silver जीते हैं, सुन्दर सिंग गुर्जर जीते हैं, योगेस कटरिया silver, सुमित अंटिल gold और सिंगराज अधना bronze, ठीक है, इस तरीके से यहाँ पर जीते हुए हैं दोस्तों, और उसी तरीके से आगे भी यहाँ पर आपको मिल जाएगा, ठीक है, total 19 medal यहाँ पर जीते हैं, अब यहाँ पर question यह सिर्फ पूछेगा कि gold वाले खिलाड़ी का यहाँ पर नाम पूछेगा, ठीक है, चलिए, तो next question क्यों चलते हैं दोस्तों, next question हम लोगे सामने में आ चुका है, question क्या वो रहा है, कि बलहर कच्छवा संडच्छन पूरुसकार से किसे शमानित किया गया है, ठीक है, तो सही उत्तर हो जागा सैलेंद्र सिं को बलहर कच्छवा संडच्छन पूरुसकार से शमानित किया गया है, next question को चलते हैं, अति मत मोड़े, defense expo 2022 में अगले साल 10 से 13 मार्च तक कहां आयोजित किया जाएगा दोस्तों, यह हो जाएगा गुजरात में, यानि गुजरात में defense expo 2022 में, ठीक है, 2022 में defense expo कब से कब त 10 से लेकर 13 मार्च तक गुजरात में यह आयोजित किया जाएगा, और यह कितना नंबर का होगा, बारवान संस्क्रण होगा, ठीक है, इसका defense expo 2022, चली, next question क्यों चलते हैं, दोस्तों, next question हम लोग के सामने माच चुका है, times higher education, world university ranking 2022 की घोसना की गई, कौन सा विस्व बिताले सूची में सबसे उपर है, तो यहाँ पे सबसे उपर कौन सा हो जाएगा, दोस्तों, यहाँ पे सबसे उपर हो जाएगा, Oxford 200 बिताले, देकि हर साल यहाँ पे world university ranking यहाँ पे निकाला जाता है, ठीक है, तो किसके दवारा, यहाँ पे है times higher education world university ranking, ठीक है, 2022 की घोसना की गई, दोस्तों, कौन सा 200 बिताले, सूची में सबसे उपर में है, तो सही उतर हो जागा, यहाँ पे Oxford 200 बिताले, अगर भारत का यहाँ पे देखा जाए, दोस्तों, तो भारत का यहाँ पे हो जागा सिर्फ और सिर्फ कोन है, IIT बेंगलूरू, ठीक है, IIT बेंगलूरू को यहाँ पे हम लोग को अस्थान मिला है, दोस्तों, और यहाँ पे देखा जाए, ठीक है, जो कि Cambridge को कितना अस्थान मिला है, पांचवा अस्थान मिला है, और मतलब बोलने का मतलब यह हो गया, दोस्तों, कि पहला अस्थान किसको दिया गया है, और भारत में सिर्फ और किसको IIT बे पेज का निरात किया है, दोस्तों, तो लदाक ने, यानि कि लदाक में सबसे पहले जो एप्रिकोट हुआ, एक फल का नाम है, ठीक है, तो उस फल को, पहले सिजन का पहला फल को लदाक ने दुबई के लिए क्या कर दिया गया है, निरियात कर दिया है, ठीक है, यानि लदा जो पहला भेच वहा किसका एपरिकोट का इपरिकोट क्या है दोस्तो एक क्या है ठल है तो उसको दुबई के quan क्या किया गया है निर्याद किया गया है इसी पकी नेक्श्ट कौर्शिं के छलते है हम लोगे सामने में आ चुका है किस e-commerce company ने किसान storage launch करने की गोसना की दोस्तो, तो सही उतर हो जागा यहाँ पे Amazon यानि कि Amazon के दूआरा simple सा यहाँ पर बात है Amazon के दूआरा यहाँ पर क्या किया गया है? किसान store launch करने की गोसना किया गया है. इसका मतलब Amazon अभी के अंडर हम लोग को ओनलाइन क्या था उसके देजुनाविंदा जा सके निया एक किसान के जितना भी सामान होता है, चाहिए खेती बाड़ी करने से related, ठीक है, तो उन लोगों का भी यहाँ पे Amazon store में, यानि किसान store launch करने के बाद Amazon के दोआरा, यहाँ पे online सामान खरीदारी कर सकेंगे, किस के कुन सामान खरीदारी सकेंगे दोस्तों, यहाँ पे किसान अपने सामान को खरीच सकेंगे खेती बाड़ी से related, ठीक है, चलिए, next question कर चलते हैं, next question आ चुका है दोस्तों, आयूस मंतराले ने, आयूस मंतराले ने, हाल ही में आयूस आपके द्वार अभियान कब से सुरू किया, तो यह हो जाएगा कितना दोस्तों, यहाँ पे हो जाएगा 3 सितंबर 2021 तो यहाँ पर इस चीज को याद रखेगा दोस्तों, कि आयूस मंतराले के द्वारा, आयूस आपके द्वार अभियान शुरू किया गया है, और यह शुरू किया गया है, क्योंकि आपको घर घर यहाँ पे दवाई पहुंश जाया जा सकें, उसके लिए यह जो है, अभिया को मंजूरी दे दीगे दोस्तों ठीक है तो यह हो जाएगा कॉर्वे वैक्स को यहाँ पर ड्रग कंट्रोलर जनरल ऑफ इंडिया के दुवारा कोविड-19 वैक्सिन को मंजूरी दे दीगे यह ताकि इसका क्या किया जा सकते किलिनिकल परिक्षन किया जा सकता है ठीक है चलिए नेक्स्ट कोशिन क्यों चलते हैं महराष्ट में कौन से अस्थान पर राजी गांधी के नाम पर साइंस सीटी का अस्थापना किया जाएगा तो साइंस सीटी कहां पर महराष्ट का कहां पर पुने में राजी गांधी के नाम पर साइंस सीटी का अस्थापना किया जाएगा ठीक है? चलिए. नेयस्ट कोशिन क्यों चलते हैं दोस्तोफ हाली में भारत ने किस देश के साथ सिम्बेक्स अभ्यास 2021 का 28वां संसकरन किया है? यहाँ फेद कि को पूचे गा दोस्तोफ पहले बात तो यहाँ पे शिम्बेक्स अभ्यास किसके दोवारा किया जाता वो पूछेगा, किसके किसके बीच में होगा, तो यहां पर हो जागा भारत और सिंगापूर, ठीक है, दुसरा कोशिन यह पूछेगा, कि सिंबेक्स अभ्यास जो है, 2021 का, यह कौन सा संसकरन था, तो यह हो जागा यहां पर 28 संसकरन, ठीक है, तिसरा कोशिन यह पूछेगा, स से लेकर 4 सितंबर 2021 के बीच में आपे सिम्बेक्स अभ्यास भारत और सिंगापूर के बीच में 2800 संसकरण किया गया है ठीक है चलिए नेक्स्ट कोशिन क्यों चलते हैं 3 सितंबर 2021 को पलास्टिक समझोता सुरू करने वाला ACI देश ठीक है कौन सा देश बन गया है यानि की कौन सा हो जाएगा दोस्तो भारत यानि 3 सितंबर 2021 को पलास्टिक समझोता सुरू करने वाला एसिया का यहां पे कौन सा देस बन गया है पहला देस बन गया है जो कि भारत है ठीक है जो कि प्लास्टिक समझोता है यहां पे शुरू करने वाला है ठीक है दोस्तो जो कि यहां पे एसिया का पहला देस भारत बन गया है चलिए नेक्स्ट कोशिन क्यों चलते हैं भारत का पह फिगर यानि फोटो को ले किया रहाओंगा, तो भारत का पहला डूंगोंग संडक्छन रिजर्ब कहा स्थापित किया जाएगा, तो ये तमिल नाडु में, और ये किसके लिए किया जाएगा दोस्तो, सी काओ, यानि क्या सी काओ, यानि कि समूंदरी गाए, तो समूंदरी गाय को सनक्षन करने के लिए यहां पे डूंगोंग सनक्षन रिजर्वर अस्थापित किया जाएगा कोशिन यह भी पूछ सकता है कि डूंगोंग क्या है तो डूंगोंग यहां पे हो जाएगा समूंदरी गाय ठीक है, चलिए, नेक्स्ट कोशिन क्यों चलते हैं, पास सितमबर 2021 को कोपेन हेगन में इंडो टेनिस सायूक आयोग की बैटक, जे सी एम के चोंथे दोर की सह अध्यच इसने किये, दोस्तों, तो यहाँ पे होगा, एस जे संकर जी ने, यानि पास सितमबर 2021 को कोपेन हेगन मे इंडो टेनिस सायूक आयोग की बैटक, चोंथे दोर की अध्यच इसने किये, एस जे संकर ने किये हैं, ठीक है, चलिए, यहाँ पे इंपोर्टन इहाँ इसलिए हो जाता है, क्योंकि यह जेस मंतिरी है, और पोपेन हेगन इंडो टेनिस का बैटक यहाँ पे किये हैं, बित्य डाटा को आसानी से एकसिस करने और साजा करने में सक्षम बनाएगी, तो सही उत्तहर हो जाएगा दोस्तों, कितना आठ बेंग, यानि आठ बेंग मिल करके, आठ बेंग मिल करके यहाँपे किया गया है, दोस्तों, account aggregator किया गया है, और network से जुड़ गे हैं कितना 8 bank ताकि अपने जितने भी customer है सभी को अपना बित्य डाटा को आसानी से exist करने और साजा करने में सक्षम बनाएगी माल लीजिए आपका जो account है कि SBI में है ठीक है? SBI में है और आप जाकर के bank of India में वहाँ पे खाता खुलना चाहते हैं तो अगर माल लीजिए bank of India आपसे ये कह दे कि आपका कौन-कौन सा bank में वहाँ पे खाता और है सभी जानकरी हम लोगों को चाहिए तो ऐसे इस्तिती में आपको form दिया जाएगा और form भर के लाईएगा फिर आप जाएगा state bank of India जाएगा फिर वहाँ से form भरवाक लाईएगा फिर आप bank of India आप जमा कीजएगा तो ये सब में काफी लेट हो जाएगा जिसके कारण से आठ बेंक अपने आप में यहाँ पे क्या किये हैं? account aggregator यहाँ पे sign किये हैं जिसके कारण से यहाँ पे सभी bank का जो जितने भी customer है उनका क्या हो जाएगा भी ये data जो है आपस में exchange कर दिया जाएगा अब बोलेगा सर ऐसे में तो मेरा जितना भी जानकारी है state bank of India में सभी दे दिया जाएगा यहाँ पे बेक आप इंडिया के दोरा तो ऐसाम तो मेरा दिक्कत हो जाएगा तो यहाँ पे क्या middle partner भी यहाँ पे बनाया गया है जब तक से आप नहीं बोलिएगा यहाँ पे अपना data को देने के लिए आपका मंजूरी के बीना आपका data को पारसल नहीं किया जाएगा ठीक है आई बासमझ में चले next question क्यों चलते है next question हम लोग के सामने माच चुका है दोस्तो योसी हिंदे सुगा सिप्टमबर में पार्टी के निता की रूप में फिर से चुनाओ नहीं लड़ेंगे वो किस देश के क्या है प्रदान मंत्री है तो सही उत्तर हो जाएगा दोस्तो जापान यानि कि योसी हिदे सुगा सिप्टमबर में पार्टी के निता की रूप में फिर से चुनाओ नहीं लड़ेंगे ऐसा इन्होंने कह दिया है जो कि क्या है जापान के एम है ठीक है चलिए नेक्स्ट कोशिन क्यों चलते है नेक्स्ट कोशिन हम लोग के सामने माच चुका है दोस्तो किस रायज में नया निपा वाइरस फिर से देखा गया है तो हो जाएगा केरल रायज में फिर से नया निपा वाइरस को देखा गया है चलिए नेक्स्ट कुछिन क्यों चलते हैं, और किस देश के 2 अगस 2021 को Central Bank Digital Currency योजना शुरू की है, यहाँ बहुत important हो जाता है दोस्तों, कि और किस देश ने 2 अगस 2021 को Central Bank Digital Currency CBDC योजना शुरू की है, तो सही उतर हो जाएगा कौन-कौन सा देश मिल करके, मलेसिया, दच्छिन अफ्रिका और सिंगापूर, यानि तीनों ही देश, और यहाँ पर ऑस्ट्रलिया, कि केंदरे बैंक ने मिल करके, 2 अगस 2021 को Central Bank Digital Currency योजना शुरू की है, आपको एक्जाम में पूछेगा, कि Central Bank Digital Currency योजना के तहट कितने देशों ने मिल कर यहाँ पर समझोता किया, योजना शुरू किया है, तो चार देश, कौन-कौन, मलेसिया, दचिन अफ्रिका, सिंगापूर, और क्या हो जाएगा, ऑस्ट्रलिया, चार, अगर यहाँ फिर बोल देगा, कि यहाँ पर Digital Currency योजना क्य किस से जुड़ा हुआ है, तो चार ओप्सन देगा, बैंक से, इस तरह का चार ओप्सन देगा, तो सही उतर वहाँ पर क्या हो जाएगा, बैंक से रिलेटेड है, ठीक है, चली, नेक्स्ट कोशिन क्यों चलते हैं, हारून रिसर इंस्टिटूट ने, हारून इंडिया यूनिकॉन लिस्ट में भारत का स्थान क्या होगा, ठीक है, कोशिन इस तरीके से आपको पुछेगा, कि हारून इंडिया फ्यूचर यूनिकॉन लिस्ट है, 2021 में भारत का स्थान कितना है, तो यह हो जाएगा, तीसरा है, ठीक है, यहाँ पर जीतना भी हम लोग कोशिन ला पर आए गया है, ठीक है, चली, तो हारून इंडिया फ्यूचर यह उनिकॉन लिस्ट में, 2021 में भारत कितने अस्थान पर है, तिसरे अस्थान पर है, नेक्स्ट कोशिन क्यों चलते हैं, अमेरिका से ग्लोबल लीडर और परवल ट्रेकर मोनिटरिंग कंसल्ट के मुताबिक, सर्वे में सामेल हुए 13 बेश्विक नेताओं ने सबसे अधिक अप्रूबल रेटिंग किस नेता की है दोस्तों, तो वो हो जाएगा नरेंदर मोधी जी का, ठीक है, यानि कि नरेंदर मोधी जी, यानि कि किसरे ऐसे यहां पर नेता बन चुके हैं दुनिया के, जो कि सबसे ज्यादा, ठीक है, सबसे ज्यादा दुनिया के लोग इनको पसंद करते हैं, तो आप यहां पर इस कोशिन को भी याद रखिएगा, ठीक है, चलिए, नेक्ट कोशिन क्यों चलते हैं, वतन प्रेम योजना की बैठक, पहली बैठक 4 सितंबर 2021 को किया गया, ये योजना किस र प्रेम योजना किस राजने सुरू की है, तो उसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों, कौन सा राज है, गुजरात राजने यहां पर सुरू की है, ठीक है, चलिए, नेक्ट कोशिन को चलते हैं, नेक्ट कोशिन हम लोगे सामने माच उटा है, सो किर्केट, सो टेस्ट हम लोग जानते हैं दोस्तों कि बुम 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 रा के नाम से कौन जाना जाते हैं, बुम रा, तो यहां पर सो टेस्ट विकेट लेने वाले सबसे तेज भारते गिंदवाच कौन बन चुके हैं, ठीक है, चलिए, नेक्ट कोशिन को चलते हैं, अंतराष्टे च्वेरेटी दीवस हर साल को मनाया जाता है, तो याद रखिएगा, अंतराष्टे च्वेरेटी दीवस यहां पर कब मनाया जाता है, दोस्तों, पांस सितम्बर को यहां पर मनाया जाता है, ओके, चलिए, नेक्ट कोशिन को चलते हैं, अब यहां पर क्या आ जाता है, कि परतिष्ठित ग नेक्ट कोशिन क्यों चलते हैं, किस देश ने बिटकोईन को कानूनी निवेदा के रूप मनेता देने वाली दुनिया का सबसे पहला देश बन गया है, तो याद रखिएगा, क्योंकि यह कोशिन बहुत इंपोर्टन है, और आपका आएगा, आएगा, आएगा एक्जाम है तो किस देश ने बिटकोईन को अपनी कानूनी निवेदा के रूप में मनेता देने वाली दुनिया की सबसे पहला देश बन गया है, तो याद रखिएगा, बिटकोईन को कानूनी कौन सा देश दिया है, याद रखिएगा, बिटकोईन को कानूनी कौन सा देश दिया है, इस question को भी यहाँ पर याद रखेगा दोस्तों कि आप जो यहाँ पर आपका डेर्स में जो आपका गाड़ी होगा ना दोस्तों आपसे जो भी आप नया गाड़ी खर दियेगा तो उसका एक special यहाँ पर नंबर होगा सबसे पहले तो वहाँ पर रहगा कि आप कौन सा साल में आप गाड़ी को खर दे और उसके बाद वहाँ पर रहगा गाड़ी का नंबर जैसे कि 2021 में आपका यह कौन सा गाड़ी है ठीक है उसके बाद रहेगा आपका year का नाम रहेगा है ना year का नाम रहेगा year मतलो साल का नाम रहेगा 2021 उसके बाद पहला यहाँ पर जो नंबर रहेगा वो आपका 2021 में उस company के दुआरा कितना गाड़ी पिचा गया उसका नंबर रहेगा और फिर उसके बाद वह गाड़ी नंबर और उसके बाद इस तरीके से यहाँ पर नमबर को रखा जाने का बात बताया गया है तो Ministry of Road, Transport and Highway के दौरा इस तरीके का यहाँ पर पंजी करण स्टार्ट किया गया है ठीक है दोस्तों चलिए Next question क्यों चलते हैं हाली में प्रदानमंत्री ने किस महांतम सोतंतरता सेनानव को उनके 150 वी जयनती पर क्या दिये दोस्तों सरधानजली दिये तो सही उत्तर हो जाएगा वी ओ चितमरम पिल्लै तो वी ओ चितमरम पिल्लै को देड़ सोवी जयनती पर परदानमंत्री मोदी ने सरधानजली दिये है ठीक है चलिए किस वर्ष प्रदानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक बड़े सावरमत्य आसरम को पुनरुद्धान का परपोजल रखा दोस्तों कब 2019 में देखिएगा यहाँ पे सावरमत्य आसरम आप लोग जानते हैं दोस्तों कि सावरमत्य आसरम मात्मा गांधी जीका था ठीक है तो वहाँ पे 2019 में एक क्या कर दिया गया कि परपोजल रखा गया कि इस मात्मा गांधी आसरम यानि कि सावरमत्य आसरम को हम लोग क्या करेंगे पुनर उद्धार करेंगे यानि कि रिनोवेट करेंगे बोलने का मतलब यह हो गया कि उसमें जितना भी माली जी के कुछ उसमें खराबी आ गया है तो उसको हम लोग फिर से बनाने का कारे करेंगे लेकिन ये बात जैसे ही वहाँ पे मोदी जी के दोबारा बोला गया मतलब यह पोजल रखा गया वैसे ही वहाँ पे उस समय के लिए क्या हो गया हंगामा खड़ा हो गया का पुनरुधान के लिए पोजल मोदी जी किस वर्स रखे थे तो 2019 में रखे थे ठीक है चलिए नेक्स्ट कोशिन क्यों चलते हैं भारत और किस देश के बिच 6 सितंबर को 9 सेना अभ्यास OC इंडेक्स शुरू किया गया दोस्तों तो आप लोग को देखे ही मालूम चल गया यहां पे OC तो AUS तो Australia हो जाएगा AUS का मतलब यहां पे Australia हो जाएगा और यहां पे index IN से हो जाएगा इंडिया ठीक है और EX से हो जाएगा exercise तो भारत और अस्ट्रिया के बीच में यहां पे क्या हो जाएगा OC index अभ्यास को सुरू किया गया कब 10 सितमबर 2021 को किया गया ठीक है दोस्तों चलिए नेक्स्ट कोशिन क्यों चलते है भारत का पहला जेव इट आधारित भवन कहां खोला गया है बहुत important है IIT हेदराबाद में पहला जेव इट आधारित भवन खोला गया है इस चीज़ को आप लोग यहां पे याद रखिएगा ठीक है बहुत important question है दोस्तों next question क्यों चलते हैं हम लोग किस देश के सुचना एवाँ परसारन मंतरिन दिल्ली में बंग बंदू मेडिया सेंटर का उधगाटन किया है तो बंग बंदू बोलते हैं यहां पे क्या हो जाएगा बंगलादेश और इस से important यहां पे देखिए यहां पे tricks लगाने का भी कोई बात नहीं कि बंग बंदू आप लोग जैसे देखिएगा तो एक ही उत्तर हो जाएगा बंगलादेश next question क्यों चलते है रच्छा मंतराले और भारत सरकार ने किस देश के रच्छा बिभाग के साथ एर लेंड आनमेंड एरियल विकल ठीक है यह लिए क्या agreement पर हस्ताक्षर किया है तो अमेरिका के दोआरा यहां पर ध्यान समझेगा बात दोस्तो कि रच्छा मंतराले और भारत सरकार ने किस देश के साथ में रच्छा बिभाग के साथ में एर लेंड आनमेंड एरियल विकल का agreement पर हस्ताक्षर किया है तो वो हो जाएगा अमेरिका तो इसके करने के पीछे यही है दोस्तो कि हवाई आत्रा के दोबारा यहां पर दवाईयों को पहुंच जाया जाएगा एक जगा से दूसरा जगा इसलिए इसको क्या किया गया है एर लेंड अनमेंड एरियल विकल ठीक है चलिए अमेरिका और भारत की बीच में आपे हाज साख्षर किया गया है एग्रिमेंट पे ठीक है दोस्तो नेक्स्ट कोशिन को जाते है हाली में किंद्र सरकार ने किसे यूनाइटेड इंडिया इंस्वरेंस कंपनी लिमिटेड के अध्यच सब परवंदक निदेसक के रूप में चुना गया है तो सही उत्तर हो जाएगा SL तिरपाठी जी नेक्स्ट कोशिन को चलते है खादे परसंस्करण उद्रे अग्मान तराले द्वारा कब से कब का खादे परसंस्करण सब्ता मनाया जा रहा है तो वो हो जाएगा हम लोगा कब से कब तक वो हो जाएगा 5 से लेकर 11 सितमबर 2021 तक खीक है चले नेक्स्ट कोशिन को चलते हैं भारत में सबसे उचे वायू सोधा का उधगाटन कहां किया गया दोस्तो तो ये हो जाएगा चंदीगड में तो देखे चंदीगड में क्या लगाया गया है दोस्तो वहाँ पे उचे वायू सोधा का उधगाटन किया गया है यहाँ पे मतलब उचे वायू सोधा क सबसे उचे वायू सोधा कर सके फिल्टर किया जा सके तो भारत का सबसे उचा वायू सोधक का उधगाटन कहां पर किया गया है चंडिगड में किया गया है नेक्ट कोशिन क्यों चलते हैं दोस्तो आल ही में इंस्पायर्ड अवार्ड मानक तेक है मानक का फुलकुम्या हो जाएगा के लिए कौन से नंबर के राष्ट अस्तर की पर्दसन और परियोजना परतियोगीता शुरू की गई है तो सही उत्तर हो जाएगा दूस्ते यहां पर आठवे तो यहां पर देखिए दो-तिन तरह के से यहां पर कोशिन पूछ सकता है कि मानक शुरू किया गया है वो कौन सा नंबर का है राष्ट अस्तर का तो वो हो जाएगा आठवे नंबर का नहीं तो वो कोशिन पूछ देगा कि मानक ये क्या है तो मानक क्या है तो inspired award दे दोस्तों अब यहां पर मानक का full form भी पूछ सकता है तो इस तरीके से आप लोग यहां पर सभी जानकरी आप लोगो दे दिया गया चलिए next question क्यों चलते है हाली में किस राय सरकार ने अपने दुकान और परतिष्ठान अधिनियम 1947 में संसोधन के लिए एक बिदहक पेस किया है तो यहां पर हो जाएगा तमिलनाडू अब यहां पर थोड़ा से बात को समझेगा कि यहां पर 1947 में संसोधन के लिए एक बिदहक पेस किया गया है कौन तमिलनाडू सरकार के दोवारा अब यह बिदहक होता किया दोस्तों देखे आप कहीं भी दुकान चाहिएगा अब इइटेंडेंट मिलेंगे जो आपको लुआ जब करने वाले मिलेंगे दुकान में काम करने वाले रते हैं तो वह लोग हमेशा क्या रहते हैं दोस्तों खाडाही रहते हैं वो लोग क्या रहते हैं हमेसा ख़डा ही रहते हैं ठैक है तो यहाँ पे तमिलाडर सरकार के दौआरा 1947 में संसोधन करके 1947 अधिनियम पर्तिष्ठान अधिनियम और ये एक जबरजस्त नहीं हुझ है दोस्तों कि इससे पहले किसी विराजी के द्वारा इस तरह का आधिनियम को नहीं लाया गिया था अब तमिलाडू के द्वारा यहां पे लाया गिया है कि जितने भी दुकान में काम करने वाले हैं सभी को बैठने का अधिकार दिया है इससे तमिलाडू में काफी खुसी है चलिए नेक्स्ट कोशिन क्यों चलते हैं समाज सुधारक और ड्रविट कडगम के संस्थापक पेरियार इवी रामा स्वामी की जन तिति को हर साल किस दिन समाजिक न्याय दिवस की रूप में मनाया जाने की गोसना की है दोस्तों त मनाय जाने की गोसना की गई है ठीक है चलिए नेक्स्ट कोशिन क्यों चलते हम लोग फुकुसुमा दाई इची परमानुसयन तरह के आसपास रेडियो विक्रन का पता लगाने के लिए किस देश के सोच करता सांपो की सायता ली जारी दोस्तों तो यहाँ पे हो जाएगा ज अब यहाँ पे थोड़ा सा आपको हम लोग जानकारी दे रहे हैं दोस्तों कि फुकुसुमा ठीक है तो फुकुसुमा आपको अब तो मालूम चल गया होगा कि फुकुसुमा कहां पे दोस्तों जापान में अब यहाँ पे क्या हुआ कि देखें फुकुसुमा में फुकुस पर्मानो जो रियक्टर है उसके लिए मैं एक वीडियो लाओंगा लॉंग वीडियो ठीक है समझाने की ठीक है बस अभी आप लोग इतना समझे कि जापान का एक सहर है फुकुसीमा और वहां पर पर्मानो रियक्टर लगाया गया था ठीक है वही से सारा कंट्रॉल होता था और वह समूंद्र के किनारे था वह फुकुसीमा जहां पर यह रियक्टर को लगाए गया है लेकिन वहां पर कुछ दिन पहले वहां पर क्या आ गया दोस्तो बाड़ आ गया ठीक है बाड़ आ गया ठीक है सुनामी आ गया तो सुनामी आने कारण से इतना जादा पानी सहर मे शयाबियाग में पानी जैसे यह यह रियक्टर पानी गुस गया वहां पे एक बहुत बड़ा क्या हो इन स्पॉर्ट वह पर आदमी क्या होगे एक है अब वहांपर होता क्या है जैसे पानी तो मुषने कर दारत तो गूस तो गया नहीं अकान तोगे उसको वहीं पर अब भूवा आ कि हो गया, आगर वह पानी जो mixed हो गया कहां पर पर्मानू रियक्टर में, अगर वह फिर से पानी बाहर निकल जाता और समुधर में चला जाता, तो पूरा समुद्र का पानी वहाँ परमानू रियक्टर यानि के रेडियो धर्मी विक्किरन वहाँ पे हो जाथा तो ऐसे इस्तिती में जपान का टेक्लोजी वहाँ पे काम किया और जो पानी यहाँ पे रियक्टर में उसादा उस पानी को वहीं रोक दिया गया और उस पानी को बाहर निकलने नहीं दिया गया अब जापान ये चार आए, कि उस पानी को जो है, बाहर निकाला जाए, ठीक है, तो जिसके कारण से कोई देश भी इसको परमिसन नहीं दे रहे हैं, और कोई दूसरे देश का तो बात छोड़िये, जापान का ही सहर का लोगों वहाँ पर क्या कर रहे हैं, बहुत ही बिरोध क कर रहे हैं, खारण क्या है, कि इस पानी में अब क्या हो चुका है, रेडियो विकिरन आ चुका है, जैसे ही वहाँ पर समूदर में आएगा, तो समूदर की मचलिया मारे जाएंगी, और जापान अपने मचलियों पर ही निरभर है, ठीक है, और ऐसे में जब मचलियों को खा आदमी, तो आदमियों के सरीर में भी विकिरन चला जाएगा, तो इस तरीके से यह घात तक्सीद होगा, तो उम्मित करता हूं कि आप लोगों को यह फुकुसीमा, दाई, इची, फरमानों, जो रियक्टर है, उसके बारे में मालूम चल गया होगा, तो अब यहाँ पर इस रियक्टर के अंदर में जो मिल्की सब है, उसमें मौजूद है या नहीं है, ठीक है, इसके आगे फिर करवाई किया जाएगा, ठीक है दोस्तों, चलिए, नेक्स्ट कोशिन के चलते हैं हम लोग, नेक्स्ट कोशिन हम लोग के सामने माचुका है, और कोशिन यहाँ आप टेक्स्टाइल सेक्टर, यानि कि टेक्स्टाइल मन्दला होता है, कपड़ा मंत्राले ने 18,663 करोड रुपिये की उत्पादन लिंग पुरोतसाहन योजना की मंजूरी दी है, अब कपड़ा उद्योग में 18,683 करोड का यहाँ पर क्या होगा, लगाया जाएगा और इसको फिर डेवलोप किया जाएगा, ठीके दोस्तों, चली, next question क्यों चलते हैं, हाली में केंद्र सरकार ने किस राज्य की निक्की समू की राष्टिय समाजवादी परिसत के साथ में एक वर्स के ओधी के लिए युद बिराम समझोता किया है, तो यह हो जाएगा नागा लेंड, अब यहाँ पर थोड़ा समय जानकारी देना चाता हूं दोस्तों, निक्की समू क्या है, निक्की समू आप एक सिधा सा समझ सकते हैं, नागा लेंड का एक माओ बादी, आतंग बादी संगटन है, तो उसके साथ में सरकार है, केंद्र सरकार जो है, एक साल का समझोता किया ह और ये बोला गया है कि एक साल के अंदर में आपलोग किसी भी तरीके से यूद नहीं कीजेगा, तब जाकर के हम लोग मतलब केंदर सरकार आप लोग के साथ में जितना भी अच्छे कारे हैं उन लोगों को करेंगे और आप लोग भी विचार धारा के साथ में आईए, गलत क लोग आभी साथ में हम लोग जो है अच्छे-अच्छे कारी क्रम को सुरुवात करेंगे और आप लोग को फेसिलिटी देंगे यह कहना है किंद्रसरकार का ठीक है आप गोले किंद्रसरकार इस आतंगवादी संगठंसे क्यों हात मिलाया आप जान सकते हैं दोस्तों जैसे कि arnaया अकोर्ड वह था नहां तो इन ही मावाधी संगठं को ही यह ले करके वहां पे ओकड पई जयसे आप लोग जानते हैं दोस्तों कि असम में असम में यहाँ पे क्या हो जाएगा असम में बोडो जन जाती तो बोडो लोग भी क्या बोल रहा था है हम लोग को बोडो लेंड दिया जाए तो वहाँ पे नौर्थ इस्ट में जितना भी राज यहे दोस्तो सेवन सिश्टर को जनाम से जाना जाता है कोई ना कोई, सब कोई वहाँ पर अपना अलग देश बनाना चाहता है जैसे कि वहाँ पर टिपरी लेंड बनाना चाहता है आसम में वहाँ पर बोडो लेंड बनाना चाहता है तो इस तरीके से वहाँ का जन जाती लोग अपना अलग राज बनाना चाहता है अब बताएए इंद्र सरकार किसको किसको परिमिसान दे तो इस तरीके से उस एरिया को आपे कंट्रोल करने के लिए इस तरीके कायरिक करम को किया जलता है एवास में चलिए next question क्यों चलते हैं किसने यह फैसला सुनेया है कि यदि बिना कारण से ट्रेन लेट चलती है तो भारत ट्रेलवे को यह आत्रीयो कून का भाड़ा वापस करना होगा तो किसका? सुप्रिम कोट का एक फैसला आया है दोस्तो 2020 में ये सुप्रियम कोट का 2021 में एक फैसला आया है यहां पे और इस फैसले में ये कहा गया कि यदि बिना कारण से ट्रेन लेट चलती है तो भारती रेलवे को या त्रियो को उनका भाड़ा वापस करना होगा अब बली गई ये आचानक सी ये फैसला किसे है 2016 में एक आदमी थे ठीक है उनका नाम मैं भूल रहा हूँ अभी आप लो कमेंट बॉक्स में जरू लिख जाए उसको समझा दे रहा है 2016 में एक आदमी वहाँ पे रेलवे से यातरा सफर यातरा कर रहा था देख है अब किसी कारण बस वहाँ पे ट्रेन जो है लेट हो गई रही तो इसका जहाज था यहरंपो पोहूंच सकताаздकर यहरंपो केस नेहीं लेट देख है यह पूंच नहीं कारण से उसका जहांच छुड़ गया और जहार आईर करके वो बोला कि अब मेरा जो है अब जो है भारे तेरेल वे मेरा पैसा को return करें क्योंकि वो देरी कर रहा है तो उस कारण से सूप्रीम कोड ने अगर बिना कारण से train late होती है तो यात्रियों को उनका भड़ा return करना पड़े गा अगर कोई पत्री उखड गया वो कारण नहीं बदा सकते हैं शो लोग train को आगे नहीं ले जा सकते, लेकिन बीना कारण से train लेट होती है, तो ऐसे इस्तिति में आत्रियों को भाड़ा उनका देना पड़ेगा, किसको देना पड़ेगा, यात्रियों को देना पड़ेगा, किसके द्वारा, railway के द्वारा, चलिए, next question क्यों चलते हैं, भारत के किस राज्य और डेन्मार्क में मनार के खाड़े में एक उर्जा द्वीब बनाने की योजना बनाई है, तो यह हो जगा तमिलनाडू, तमिलनाडू और डेन्मार्क के बीच में, एक क्या दोस्तो, एक योजना बनाई है, जो कि मनार के खाड़े में एक ग्वीब उर्जा द चरकार और भारत शरकार और SCI विगास बैंक यानि के ADP जो कि इसका हेड़ पार्डर होगा मनीला ठीक है भारत सकार और SCI विगास बैंक ने किस राज्य में जलापूर्ति के धाचे को विक्सित करने के लिए 112 मिलियन डोलर के रिन का स्थाक्चर किया है सही उत्तर हो जाएगा धारखंड यानि धारखंड और SCI विगास बैंक ने मिल करके यहाँ पर रिन 112 मिलियन डोलर के रिन पर हस्थाक्चर किया है ताकि अब धारखंड को अच्छा पानी मिल सकेगा ठीक है चलिए नेक्स्ट कोशिंग तो चलते हैं दोस्तों सुरक्था पर केविनेट समीती ने 56C 295 मेगावार्ट विमान की खरिदारी के लिए मंजूरी दी गई है और यह कहां से खरिदी जा रही है दोस्तों यह खरिदी जा रही है इस्पेन से और यह जहां जैसे ही खरिदा जाएगा वैसे ही एक भारत्य सेना को दिया जाएगा और एक तरीके से भारत्य वायू से नाम एक तरीके से सुरक्षा पर मजबूती आएगी, ठीक है, चलिए, नेक्स्ट कोशिन क्यों चलते हैं, केंदरी रच्छा मंतरी राजनास सिंग और केंदरी राजमार्ग मंतरी निटिन गटकरी ने किस राज में एक राश्ट ये राजम को तो समझ गये, कि नितिन गटकरी और कौन? कौन? राजनास सिंग, यानि कि हम लोगे जो रच्छा मंतरी हैं, राजनास सिंग और राजमार्ग मंतरी जो है, नितिन गटकरी जी, दोनों ने मिल करके, राश्ट ये राजमार्ग पर आपातकार ने लेंडिंग सुविदा का पूर्गाटन किया है, ठीक है? अब यहाँ पर थोड़ा से इस बात को समझेगा, जहां जहां पर, जहां जहां पर बोडर है हम लोगा, ठीक है? जहां पर बोडर है पाकिस्तान के साथ में, तो उसके बगल में हम लोगा जहां पर भी रोड बनेगा, उसके बगल में तराज है इधर हो गया पाकिस्तान और यह हो गया बोडर उसके बाद हम लोगा भारत का राज तो जहां पर भी राज बोडर से सटा हुआ है तो वहां का रोड को क्या किया जाएगा वहां पे जहाज को भी लेंडिंग कराने के जैसा वहां पे बनाया जाएगा ताकि उस रोड का उप्योग जो है आपातकालिन लेंडिंग के लिए भी वहाँ पर क्या किया जाए किया जा सकता है आपातकालिन लेंडिंग के लिए तो उसी काल में उसी को ले करके यहां पर राजस्थान में पहला ऐसा सुविदा उधगाटन किया गया है जो कि आपातकाल lending करवाया जा सके ठीक है दोस्तों चलिए नेक्स्ट कोशिन क्यों चलते हैं नेक्स्ट कोशिन हम लोगे साथ में आ चुका है आमेजन ने निर्यात के लिए किस राय सरकार के साथ में समझोता ग्यापन पर हख तुक्षर किया है तो गुजरात के साथ मियानी कि आमेजन जो है ए कॉमर्स कमपनी है जो कि गुजरात के साथ में यहाँ पर समझोते ग्यापन पर हख ताच्षर किया है नेक्स्ट किसने अरुन कुमार सिंग को अपनी कमपनी का अध्यच और परवन निदेशक नूट किया है दोस्तों तो बीपी सी एल के दुआरा यहाँ पर अरुन कुम कार ने रजनिस कुमार को अपना आर्थिक सलाकार नूट किया दोस्तों तो वह हो जाएगा आंधरा यानि की आंधरा के द्वारा ठीक है तो यहाँ पर आंधरा के द्वारा आंधरा परदेश के द्वारा जो पहले जो यहाँ पर पहले रजनिस कुमार थे रजनिस कुमार उनको अपना आर्थिक सलाकार नियुक्त किया है ठीक है और इससे क्या हो जाएगा आंधरप परदेश को सलाकार अच्छा मिल गया तो सला अच्छा मिलेगा और अपने आर्थिक इस्तीति को उच्छा बढ़ाने में ज्यादा से ज्यादा हेल्प मिलेगा ठीक है ताकि यहाँ पर रजनीश कुमार जो है बैंक आप इंडिया में जो भी एस्टेट बैंक आप इंडिया में जितना अभी अनुपा है ताकि वो आंधर प्रदेश सरकार के साथ में साजा कर सकते हैं ठीक है दोस्तों चले नेक्ट कोशन क्यों चलते हैं आंसर पहले दिख भी चुका है यहां पर सिछा मन्तरी धर्मेंदर परधान ने नेशनल इंस्टिट्यूट अफ रेंकिंग फ्रेमवर्क रेंकिंग का खुलासा किया इसमें कौन अब्राइब रहा तो यहां पर याद रखेगा दोस्तों कि नेशनल इंस्टिट्यूट अफ र 2021 में ASEAN Federation of Advertising Association AFAA द्वारा हाल और फेम में किसे सामिल किया गया है तो सही उत्तर हो जगार रमेश नरायन जी गो एक दिसंबर 2022 से कौन से देश G20 की अध्यचिता करेगा दोस्तो तो इंडोनेसिया एक बात मैं बोलना चाहूंगा दोस्तो कि इस विडियो के अंद में हम लोग COP26 ठीक है या फिर होगा G20, G7, BRICS या फिर ASEAN सभी को हम लोग यहां पर क्या कर रहे हैं सभी को हम लोग वहां देखने वाले हैं तो विडियो के अंद तक आप लोग बने रहे हैं ठीक है चलिए नेक्स्ट कोशिन क्यों चलते हैं ACI Bikas Bank ने तमिलनाडू शहरी विकास आवास परियोजना के लिए कितनी रासी की मंजूरी दी है दोस्तों तो चलिए बारत के चिंडरयान दो अंतिरिच या ने चिंडरमा के चारो और 9000 से अधिक परिकर्मा पूरी कर लिए यह mission कब launch किया गया है दोस्तों यहाँ पे हो जाएगा 2019 सिंपल सा question यह है भारत के चनरयान दो का अंतिरिच श्यान का mission कब launch किया गया 2019 में next question क्यों चलते हैं किस हवाई अड़ा ने जीता तो दिल्ली हवाई अड़ा याद रखेगा दोस्तों इंफर्मेटिक question है next question क्यों चलते हैं हम लोग business blaster कारी करम की सुरुआत किस ने की है दोस्तों इस चीज़ को भी याद रखेगा तो सही उतर हो जाएगा मनिस सिसोधिया सिच्छा मंत्री हैं कहाँ पे केजरिवाल सरकार में तो यहाँ पे उन्हों ने ही business blaster कारी करम की सुरुआत की है next चलते हैं हाली में किस राज के राजपाल ने अपने पद से इस्थिपा दे दिया दोस्तों तो उत्राखंड के राजपाल ने यहाँ पे इस्थिपा दे दिये हैं अब उम्मिद लगाया जा रहा है कि इन्हों ने जो है अब यहाँ पे चुनाओं में खड़े होंगे बहरत भर में MS-MES को रिन सायता प्रदान करने और मजबुत करने के लिए किस बेंक ने राश्टिय लगू उद्योग निगम MSIC के साथ एक समझोते ग्यापन पर हस्ताक्षर किया है तो सही उत्तर हो जागा HDFC यानि कि सिंबल सा बात ये है भारत भर में यानि पूरे भारत में MS-MES को रिन देने के लिए और मजबुती करने के लिए हना HDFC के साथ में एक समझोता ग्यापन पर हस्ताक्षर किया है ताकि राश्टिय लगू उद्योग को इससे क्या मिलेगा बेनिफिट मिलेगा तो कि HDFC लोन देगी तो जो छोटे-छोटे यहां पर राश्टिय लगू उद्योग है उनको फायता होगा और अपने कारोबार को उन लोग आगे जा सकते हैं चलिए, next question क्यों चलते हैं दोस्तो नरेंडर्मोदी ने हाल ही में कब सिछा के एरिया में विध्याँचल पोर्टल और कई अन्य पलू पर सुभारं किया हैं दोस्तो कोशिन आप लोगा सीधा सा है, बिद्यांचल पोर्टल, ठीक है, कब चालू किया गया, कब लोंच किया गया, कब सुरू भारम किया गया, पांस सिले का सदरा सितंबर, ठीक है, next, नमिता गोखले का सात्मे, सात्मे, याद रखेगा, यामीन हजारिका ओमेन फॉर सबस्टांस से किसको नामित किया गया, नमिता गोखले को, तो नमिता गोखले जी किस से संबंदीत है, सही उत्तर हो जागा, तो नमिता गोखले जी जो है, क्या है, लेका कि उनको यामीन हजारिका ओमेन फॉर सब्स्टांसेस अवाड से चुना गया है, ठीक है, चलिए, next question को चलते है, next question हम लोगे सामने माच चुका है दोस्तो, हाल ही में किसने प्रान नामा के एक पोर्टल लॉंच किया है, इस चीज को भी आप लोग याद रखेगा, सही उत्तर हो जागा, पुपेंद्र यादो, जितना भी पोर्टल और जितना भी कारिक करम सुरुवात किया जाता है, उस इसने साथ सितंबर को अपने मंत्री मंडल की घोसना की, वाई साहब, वाई साहब, यह क्या हो गया, तालिबान, तालिबान भी अपना जो है, मंत्री मंडल का, ठीक है, अंत्री मंडल का, यानि चुनाओं से पहले, ठीक है, चुनाओं से पहले, जो मंत्री मंडल बनता है, सितंबर को आप वहाँ पर चुना होने सुत रहा, ठीक है? चुना कैसे होगा दोस्तो जब तालीबान में तालीबान में, वहाँ अलकाइदा वहाँ पर क्या कर लिया है? तालीबानियों लोग वहाँ पर अपना मंत्री मंदल सब कोई वहाँ पर whereolver लेके, कोई बंदुक ले करके कोई क्या ले करके वहाँ पे सीट पे बैठा हुआ है तो ऐसा ऐसा सरकार चलाएगा तो वहाँ पे अफगानिस्तान का क्या होगा दोस्तो सोचिए ठीक है चलिए किसने गोसना की है कि इंस्पारशन 4 की पहली सर्वे नागरे गेर सरकारिक हो जाएगा इसपेक्स X के मालिक है एलन मस्क ठीक है भ्याना का आदमी है जिद्धी इंसान है दोस्तो वो जो सोंचता है वही वहाँ पे कर दिता है अब यहाँ पे इनोंने जो है अंतीच में आदमियों को भी भेजने का इनोंने काम कर रहा है तो यहाँ पे उसी को लेकर के यहाँ पे इस स्पेस फ्लाइट का 15 सितंबर को लॉंच किया जाएगा ठीक है दोस्तो चलिए नेक्स कोशिन क्यों चलते हैं हाली में किस राज सरकार ने अपने दुकान और परतिष्ठान अधिनिया 1947 में संसोधन के लिए एक बिदेक फिक्स किया है तो हो जाएगा तमिलनाडू नेक्स कोशिन क्यों चलते हैं भारते मूल के पहले सक्स कौन है जो आस्ट्रिया सुप्रीम कोर्ट के जज़ बने हैं दोस्तो तो वो सही उत्तर हो जाएगा और यह भारत की गर्व की बात है नेक्स्ट कोशिन क्यों चलते हैं कार्बन का ओसोशन करने वाली दुनिया के सबसे बड़े सयांतर को किस देश में सुरू किया गया दोस्तो आइसलेंड यानि आइसलेंड में यहाँ पे एक रियक्टर लगाया गया है जोगी कार्बन का ओसोशन करने सकेगा ठीक है चली नेक्स्ट कोशिन को चलते हैं नीजी नोक्री में आरक्षन देने वाला देश का तिसरा राज्य कौन बना है मारो कौन जार्खन नीजी नोक्री में ठीक है आरक्षन देने वाला देश का तिसरा राज कुन बन गया दोस्तों मारो कुन जार्खंड राजस्तान नहीं जार्खंड ठीक है चलिए नेक्ट को चलते हैं तेरवे ब्रिक्स सिकर सम्मेलन की अध्यक्षता किसने की दोस्तों तो नरेंद्र मोधी जी इस सब कोशन किसी ना किसी एकजम यह सब कुशन आएगा ठीक है चलिए नेक्ट कोशन को चलते हैं भारत का पहला परमाणू मिशाल ट्रेकिंग जाहाज का नाम बताई है जो कि 10 सितंबर को लौंच होगा और ये होगा कौन सा ये है परमाणू मिशाल ट्रेकिंग ठुरू ठीक है और कहा से लॉंच होगा दोस्तों विसा का पटनम से लॉंच होगा और दिखें यहां पर विस्वों में भारत भी अब उन देशों में सामिल हो गया दोस्तों जो कि missile tracking को भी ये क्या करेगा missile को भी track करेगा तो अब हम लोग भी एक ऐसा जहाज बना लिए DRDO के दोवारा जो कि missile को track करेगा और हम लोग आसानी से जान जाएंगे कि कौन सा direction से और किसका missile यहाँ पर आ रहा है और हम लोग उसको क्या कर देंगे चाती ग्रस कर देंगे ठीक है तो जो कि ये जो है missile tracking जहाज का नाम बताईए जो कि नाम हो जाएगा दुरू launching कहां से होगा विसाका पटनम से कब 10 सितंबर से यहाँ पर 10 सितंबर से यहाँ पर क्या होगा दोस्तो यहाँ पर launch होगा ठीक है हाई बास सुरुआत करने के लिए वारा नसी ने सुरुआत किया है ताकि परियर्टा को क्या कर सके बढ़ावा दे सके और अपने वारा नसी में ज्यादा से ज्यादा यहाँ पर क्या है परियर्टा का है और इससे हम लोगो क्या मिलेगा इससे हम हम लोगों फायदा होगा ठीक है इसलिए इस सेवा का सुरुवात किया गया है चलिए next question क्यों चलते हैं हाली में किस राज सरकार ने बास उद्यों के स्थापित करने के लिए 2.77 करोड रुपय का अनुदान निर्धारित किया है दोस्तों तो सही हो जाएगा MP तो MP के दवारा 2.77 करोड रुपय का अनुदान निर्धारित किया गया है ताकि बास उद्यों का स्थापित किया जा सके ठीक है चलिए इससे भी यहाँ पे रोजगार उत्पन होने का चांस है next question को चलते है हाली में किस देश ने छोटे बैमान पर भांग की खेती को वेद्दे बनाने का न निर्ने लिया गया है ठीक है यहाँ पर टाइपिंग हो गया है गलती किसका वेद्दे का यहाँ पर मैं इसको लिग देता हूं वेद्दे ठीक है चलिए तो इटली देश के दौरा एक यह निर्ने लिया गया है कि छोटे पैमाने पर ठीक है भांग भांग तो आप लोग ज हाली में किस कंपणी ने पर्तिभा महापात्रा को अपना उपाध्य ब्राया दोस्तों यह हो जाएगा एडव नेक्स्ट कोशिन क्यों चलते हैं हाली में किस देश ने वेस्ट नाइल वाइरस संक्रमन में संभावित बिरिधी के चेतावनी दी है तो वो हो जगा रसिया यानि कि रसिया देश ने चेतावनी दी है कि वेस्ट नाइल वाइरस जो है इसका इंक्रीजमेंट हो सकता है ठीक है चलिए नेक्स्ट क्यों चलते हैं, भारती नो सेना ने 29 अगस 2021 को किस देश के साथ में अपना पहला नो सेना अभ्यास किया, तो ये होगा अलजीरिया, ठीक है, इंपोर्टेंट है, इंपोर्टेंट है, इंपोर्टेंट ये क्योंकि कोई भी काम पहली बार जब होता है, तो वो इंपोर्टेंट बन जाता है, तो एक्जाम में आता है, तो भारती नो सेना ने 29 अगस 2021 को अलजीरिया के साथ में, अलजीरिया के साथ में अपना पहला नो सेना अभ्यास, ठीक है, चलिए, भारत के मानों ले जाने वाली अंतरिश यान को आगे बढ़ाने वाली सिस्टम जाने वाली अंतरिश यान, ये कोई जाज नहीं है, हेलिकोप्टर नहीं है, ये क्या है, अंतरिश यान है, तो अंतरिश यान को आगे बढ़ाने वाली सिस्टम को सफलता है, पुर्वक परिक्षन किस नहीं किया है, दोस्तों, इस रो ने किया है, इंडियन स्पेस और्गनेशन ने किया है ठीक है चलिए नेक्स्ट कोशिन को चलते हैं किस भारत के सहर में भारत की पहली हरित हाइड्रोजन एलेक्ट्रो लाइजर निर्मान इकाई ठीक है इकाई हाल ही में सुरू किया गया है तो इस चीज़ को याद रखिएगा दोस्तों कौन हो जाएगा बेंगलूरू बेंगलूरू का यान भारत का बेंगलूरू सहर में भारत की पहली हरित हाइड्रोजन इलेक्ट्रो लाइजर निर्मान इकाई हाली में सुरू की गई है बेंगलूरू में सुरू किया गया है ठीक है चलिए नेक्स्ट कोशिन क्यों चलते हैं मतुरा में मान स आपके विक्री पर क्या का लगा दिया है परतिबंद लगा दिया है ठीक है चलिए नेक्स्ट को चलते हैं राष्टे डेरी विकास बोर्ड एंडीडीबी द्वारा विक्सित गोपाला एप्लिकेशन का वेब संकरण किसके सायता से लॉंच किया गया दोस्तों तो यहां पे हो मर्स हो यांशन। जो खिसान है उनको फायदा हो सके गोपाला साज ही ना मसे पता चल रहा न दोस्तों गोपाला गोपाल मतलब हो गया यहां पर दुद गाएवा वाला सब ठीक है तो गौ आला तो इस तरीके साब यहां पर याद रखिए तो चलिए नेक्स कोश्म चम् सच दिवाओं के लिए 29 अगर्द 21 को किस मंत्रा लेने विध्यान ववन से वाई वाई ब्रेक एप लॉंच किया है दोस्तों तो यह हो जाएगा आयूस मंत्रा लेने वाई ब्रेक एप ठीक है याद रखेगे इस चीच को नेक्स्ट कोशिन क्यों चलते हैं राष्टी आपदा पुर्वन्दन राधिक रण एंडी एमे और किस आयाइटी ने एक सायूत उध्याम में एक एप दिक्सित किया है जो कि नेचूरली आपदाओं का भईश्यवानी करेगा तो कौन हो जागा दोस्तों आयाइटी रूड की नेक्स्ट कोशिन को चलते हैं भारते मुगे बाज ने किस यूआँ चेमपियनशिप में नो रजजट और पांच खांसे पदक के साथ में छो सौर्ड जिता है दोस्तों वह हो जागा एस्टी आइश्याई चेमपियनशिप में भारते मुगे बाज ने ठीक है कितना नो कि आदालत के उस आदेश पर रोक लगा दिये जिसमें विवादित ग्यानवापी महजित कासी विश्वनात मंदिर परिश्वर का व्यापक पुरातात्रिक भौतिक परिक्षन करने के लिए कहा था तो इलाहबाद हाई कोट ने इस बात पर रोक लगा दिया है कि ग्यानवापी महजित कासी विश्वनात मंदिर के परिसर में पूरा तत्व भौतिक सर्वेच्षन के लिए क्या किया गया है फिलाल के लिए इलाहबाद हाई कोट के दवारा वहाँ पर क्या आदेश को रोक क्यों चलते हैं हाली में किस मंत्राले ने स्वच सर्वेच्षन के रामीन 2021 लॉंच किया आई गया है दोस्तों तो जल सकती मंत्राले ने बहुत इंपोर्टन कोश्चिन है इसा नेक्ट क्यों चलते हैं रक्षा अनुसंधान और विकास संगडन डियार डियो ने माध्यम जाएगा वायू सेना को यानि वायू सेना को डियार डियो ने एक माध्यम दूरी की सत्ता से हवा में मार करने वाली मिसाइल सिष्टम है आपे वायू सेना को सोंपी है किस के द्वारा डियार डियो के द्वारा ठीक है चलिए नेक्स्ट कोशिन क्यों चलते हैं दोस्तर रा रामनाथ कोबिन जी ने किसे उत्राखन का राजपाल निउप्ड किया गया है, नेक्ट कोशिन क्यों चलते हैं भारत के पहले स्वादेसी रोप में डिजाइन किया गया है जो कि हाई राक कोईला गेसी करण ठीक है आधारित मेथेनौल उत्पादन सेंतर का उत्गाटन किया गया है मेथेनौल उत्पादन रियक्टर कहां पे लगाया गया है दोस्तों कहां पे उत्गाटन किया गया है तो सही उत्तर हो जाएगा एदराबाद नेक्स्ट कोई चलते हैं विस वह आत्महत्या रोगठाम दिवसका बनाए जाता है तो दस सितमबर उसका थीम क्या था तो क्रियेटिंग हो थ्रो एक्षन यानि कि जो बेक्ती मरने वाले हैं अगर आपको लगता है कि सुसाइट करने वाले हैं तो उनको जीने का उमीद की बिला है दोस्तों तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा स्री नगर ओके तो यहां पर क्या हो जाएगा स्री नगर को में जमू और कासी को अपना पहला कला और संस्कृतिक एंद्र hack नम क्या है जो कि कहां पर दुनिया का पांचवाँ देश याद रखेगा इस चीज को कि INS धुरू ठीक है भारत ने भी अपना बैलेस्टिक मिसाल सिस्टम को लॉंच कर लिया है जो कि उपग्र यानि कि सेटलाइट ट्रेकिंग जहाज यानि आप सेटलाइट को भी यहाँ पे ट्रेकिंग किया जा सके यह उच्च क्वालिटी का सिस्टम है ठीक है चलिए तो नाम रखेगा क्या INS धुरू ठीक है चलिए नेक्स्ट को चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट कोश्चन हम लोग के सामने में आप पे आ चुका है हाली में किस बैंक ने जिमू कासमेर में डल जील पर अपना पहला पहला अ ट्यह्या कोouch लगाया ठीक है तो शाही उतर हो जाएगा एसबीङा इस यस्टेड़ बैंक ऑफ इंडिया के दवारा इसटेड़ बैंक ऑफ इंडिया के दवारा में ऑपना पहला प्हला अ स्बास्च को चलते हैं गूर्डवें रहे वर्कौप तिरुचिरा पल्ली को भा तो यहाँ पे हो जाएगा 22 राष्ट्रिय पुरुसकार किसको गिदिया गया Golden Rock Railway Workshop कहाँ पे दोस्तों तीरू चीरापली में इसको यहाँ पे 22 राष्ट्रिय पुरुसकार से शमानित किया गया क्योंकि यह वर्क्सप जो है काम करने में सबसा सबसे आगे है ठीक है चली next question को चलते हैं बच्चों का टिका करन सुरू करने वाला दुनिया का पहला देशकोन बन चुका है तो यहाँ पे होगा Cuba याद रखिए का बच्चों का टिका करन सुरू करने वाला दुनिया का पहला देशकोन बन चुका है तो यह होगा क्यूबा यानि दो साल के बच्चों तक हो भी इन्होंने टीका करन शुरू कर दिया गया है ठीक है चलिए next question के चलते हैं अब हम लोग के सामने हम देखिए अब हम लोग के सामने महा रहा है G20 अब यहाँ पर देखिएगा अब हम लोग यहाँ पर देखेंगे G20 G20 का यहाँ पर कोई भी क्या नहीं है मुख्याले नहीं ठीक है और G20 का कहाँ कहाँ पर बयटक हुआ है उश चीच को हम लोग यहाँ पर देखेंगे दोस्तों तो G20 देखिए यहाँ पर G20 यहाँ इनि 20 देशों का यह समू है ठीक है तो यह हो जाएगा 19 पलस 1 देशों का दोस्तों समू है और 2019 में ठीक है दोस्तों 2019 में जो है इसका बैठा कहां पे किया गया था इसका बैठा किया गया था जपान में ठीक है तो G20 का 2019 में कहां बैठा किया गया जपान में किया गया 20 में कहां पर किया गया दोस्तों साओधी अरब में किया गया और 21 में कहां पर किया जाएगा रोम में किया जाएगा ठीक है ठीक है चलिए और 2022 में कहां पर किया जाएगा दोस्तों इंडोनेसिया में किया जाएगा इस सब कोशिन को आप लोग याद रखिएगा और 2023 में कहां पर किया जाएगा इंडिया में किया जाएगा तो आप लोगों को बस इतना सा question पुछेगा कि 2023 में इंडिया में किसका बैटक होने वाला है चार उपसन वाप देगा जो कि एक option है आप पर G20 भी रहेगा या फिर पूछेगा कि 2023 में G20 का बैटक कहा होने वाला है क्योंगि एक्जाम में question जरूरा है ठीक है चली next question को चलते हैं G7 G7 देखिए साथ समू का यह देश है दोस्तो तो इसका 2019 में G7 का जो बैटक हुआ था वो कहां पर हुआ था दोस्तो फ्रांस में हुआ था 2020 में कहां पर होने वाला था USA में होने वाला था लेकिन उसको अस्तागित कर दिया गया क्योंकि कोरोना वहां पर USA में 2020 में बहुत हाई quality में बढ़ रहा था बहुत ज्यादा बढ़ रहा था जिसके कारण से G7 का बैठक को वहां पर अस्तागित करना पड़ा अब इसको 2021 में कहां किया जाएगा UK में किया जाएगा next term में चलते असियान का full form आप लोग सुन लिजएगा association of south east nation ठीक है association यहां पर चलिए हम लिख दे रहे हैं आप लोग इसका full form दोस्तो association ठीक है association of south east nation ठीक है association of south east nation यानी कि आप लोग का जैसे आप लोग जानते हैं यह भारत हो गया तो भारत के तरफ से south east nation यानी कि इधर ओला देश जितना भी है ठीक है इधर ओला south east के तरफ से जितना भी देश हैं इधर ठीक है सभी देश का समुपोई यहां पर association of south east nation का जाता है और south में का जाता है asian ठीक है तो यहां पर हो जाएगा क्या हो जाएगा दोस्तो यहां पर इस तरीके का क्या हो जाएगा यहां पर इसका figure को देख लेंगे हम लोग ठीक है और देखेंगे यहां पर asian में जो है asian में भारत इसका सदेश से नहीं है दोस्तो और देखें यहां अब यहां पे धिक ओलिए में, अब यहां पर देख लेते हैं में, इसका चलें प्रिक्स सबसे इंपोर्टेंट और यहां पर कितने देश हो जाएंगे एक दो तीन चार पांच यानि कितने देश हो जाएंगे पांच देश हो जाएंगे और सबसे बाद में कौन आया यहां पर साउथ अफरिका जुड़ा 2009 में ठीक है और 2020 में रूस में इसका बैठक किया गया दोस्तों ओनलाइन के माद्याम से और 2021 में कहां पर किया जाएगा इंडिया में किया जाएगा अब यहां पर सबसे इंपोर् एक एसमें इंडिया में हो जाएगा 21 में उसके जाइन चाइना में हो जाएगा 2022 में फिर साओ्ड अफरीका में हो जाएगा तैईस में फिर यहां ग्यों क्की आ जाएगा किसके पास में ब्राजिल के पास में और पिर यह Two year ve fifteen है और ऐसे पिर जह है आगे기에 और चलते रहता एक-एक साल के बाद में वहाँ पे चलते रहता है, ठीक है दोस्तों, तो भरत कप करेगा, 2021 में करेगा, नेक्स चलते हम लोग, अब आते है कोप 25, तो कोप 25 का बैठाक, स्पेन में हुआ था, कोप 26 का बैठाक, एक नॉमबर से लेकर 12 नॉमबर 2021 के बीच में कहा पे होने वाल है, ठीक है दोस्तों चली, अब आते हैं हम लोग important dates में, important dates में आप लोग देख लिजएगा, पहला सितंबर जो है nutrition, national nutrition week हम लोग मनाते हैं, ठीक है, second September जो world coconut day का नाम से जाना जाता है, third September स्काइक क्रेपर डे के नाम से जाना जाता है पांस सिंतंबर आप लोग जानते हैं टीचर टे जो भारत मना जाता है और इंटरनेशनल डे ओप चेरिटी के रूप में भी इसको मना जाता है ठीक है साथ सिंतंबर को ब्राजिलियन इंडिपेंडेंटेंस डे मना जाता है और आ इसको मनाए जाता है ठीक है दोस्तों तो आज का सेस्टन को हम लोग यहीं तक रखते हैं यह वीडियो यह वीकली करेंट अफेर्स आपके लिए कितना फाइदामन्द है जरूर कमेंट बोक्स में लिखेगा और आप हमारा टेली ग्राम ग्रूप में जोइन होने के लिए सच क लगा कंट लेजे लिखेग एक लाइक जरूर कर देजिए ज़ादा सजएर कर देजे और चैनल में नए आएं तो सब्सक्राइब कर लीजे इंगे दोस्तों मिलते हैं नेक्ट फीडियो में जय हिं जय भारत तब तक लिए नमस्कार